हर खबर पर होगी आपकी पकड डाउनलोड कीजिए एबीपी लाइब असवक्त की बड़ी खबर नाकपुर्ष चा रही है मेयो अस्पताल से जिन चार संदिक दो के खुद घर चले जाने की खबर आई थी अब उसमें से तीन संदिक अस्पताल में वापस आ गए है एक मरीज अभी तक वापस नहीं आया है इनका कोरोना वाइरस का टेस्ट किया गया है जिसकी रिपोर्ट आज शाम तक आनी है तो अस्पताल से जो चार संदिक खुद घर चले गए थे उनमें से तीन वापस आ गए हैं उनका फ्रेश टेस्ट किया गया है जबकि एक संदिक अभी तक नहीं लौटा है आईजी एमसी से जो चार मरीज कल खुद होके निकल गए थे शाम को रात में लगबक साड़ेदस ग्यारा के करीब उनमें से तीन लोगों को हम लोगों ने अभी फिर से यहां पे वापिस लाया है और एक जो है वह एक आधे पाउन घंटे में वहाँ पे पाउन जाएंगे ये सारे मरीज जो है वो कल वहाँ पे उनका सैंपल लिया गया है और सैंपल लेकि जो है उसकी रिपोर्ट जो है आज दुफेर में साड़ी तीन चार बज़े तक हमको मिलने की उम्मीद है तो यहां सवाल अस्पतार प्रशासन पर उठे थे कि अगर सस्पेक्ट भी है तो वो घर कैसे चले गए क्यूं है एबीपी लाइफ न्यूज लवर्स का फेवरिट वर्क डेडलाइन्स में भी स्टे अपडीटेड ऑल्वेज सो स्मार्ट कि ये करे सिर्फ ब्लू टिक वाली न्यूज पिक जस्ट लाइक घर जैसा कमफर्ट है बेस्ट वैसे ही अपनी लैंग्विज में न्यूज की फील है लेट एनी टाइम फूद डिलिवरी के टाइम पर मिली अपने फेवरिट एंकर से किसी भी टाइम एबी टी लाइव एप के साथ रहो सब से आगे डाउनलोड नाव मैं शेखर कपूर लेके आ रहा हूँ प्रधान मंत्री सीरीज टू शनिवार रात दस बड़े